नमस्कार में अप्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है चलि जानते है देश प्रदेश की अपतकी प्रमुख खबरों को अंकरोमन के कुल मामलों का 0.04 प्रतिशत है जबकि COVID-19 से स्वस्थ होने की राश्ट्रियदर 98.75 प्रतिशत है ग्यानवापी मामले और श्रिंगार गौरी मामले की सुनवाई गुरुवार की दोपहर जिला जजज अजेकुमार विश्वेश की अदालक में हुई है अदालक न राज़ के CM के चंदरशेखर राओ पर जब कर हमला बोला उन्हा ने कहा कि देलंगाना का आंदोलन इसलिए नहीं चला था कि कोई एक परिवार राज़ के लोगों के सपनों को कुचलता रहे कोई एक ही परिवार सामदाम दंडभेत का रास्ता अपना कर देलंगाना को तब चाहि दन्याने बुधवार को सदन मेरे प्रिशीम केशव परिसाद मौरे और पुर्व मुख्यमंत्री अखिले इशादव की बीच तू तड़ाक की भाषा में तीक ही भहस देखने को मिली गुरुबार को इस पर प्रिसीम केशव मौरे ने भावूखो कर कहा कि मेरे पिता अखिले इशादव के इस बयान से में काफी आहत हूँ उन्हाने मेरे दिवंगत पिता पर टिपणी कर पिछरावर का अपमान किया है। अब अजमेर में स्थित ख्वाच गरीब नवाज की दरगाह को हिंदू मंदिर होने का दावा किया गया है। ऐसा वेभार किया जाहिए ये जानने के लिए अफसर सम्विधान की इस प्रती को जरूर पढ़े। असल में उनका आरोप है कि अफसर उन्हें बैठको और जरकारी आयोजिन में बुलाते तक नहीं है। चीन के वीजा से जुड़े कथिद घोटाले और मनी लॉंडरिंग के बाबले में दिली के रोज एवेन्यू कोट ने कॉंग्रिस सांसद कार्ती चुदबरम को थोड़ी रहा दी है। कोट ने कार्ती को 30 मई तक किरफतारी से अंतरिम सुरक्षा दे दी है। के रिपोर्ट के अरसार वचार करने और कारवाई करने का अंदर देश दिया है। के लिए भारत में गेहू का अनुवानित उत्पादन लगभग 105 मिलियन मिट्रिक टन है और इसे अपनी 130 करोड आबादी की जरूरतों के लिए 30 मिलियन मिट्रिक टन की जरूरत है। जब कश्मीर के अलगाववादी नेता और आतंगवाद रहे यासीन मलिक को सजा का एलान होने के बाद कुछ यूवाओं ने श्रीनेगर में पथर बाजी की थी। इन में से 10 लोगों को पुलिस ने अब तक गिरफ्तार कर लिया है। भारत में कोरोना संक्रमन्स के कारण 1,60,618 लोग की जान गई थी। ये उस साल मेडिकली प्रमानित हुई कुल 1,8,11,688 लाख मौतों का 8,09 प्रतिशत हिसा है। Medical Certification of Cause of Deaths पर याक्टे नागरिक पंजी करन प्रणाली से एक अद्रुथ किये गए हैं। लोगसभा चुनाब 2024 में होने वाले हैं लेकिन भारतिय जन्ता पार्टी अभी से इसकी तयारी में जुट गई है। भाजपा का फोकस उन 144 लोगसभा सीटों पर अपनी उपस्तिती मजबूत करने की हैं जहां 2019 में हार का सामना करना पड़ा था। संगठन के महासाचिफ बीयर संतोष ने योजना पर एक प्रस्तोटी दी जिसमें केंदरे मंत्रियों के लिए बड़े पैमाने पर जन्संपर कभियान शामिल है। से ही गायब हो गई है। मंत्राले के अनुसार राज्ट्रियो प्लब्धी सर्वेक्षन 2021 का आयोजन सिक्षा मंत्राले की स्कूली सिक्षा और साक्षरता विभागने किया था। इसका मकसद तीसरी पाचवी, आठवी और दसवी कक्षा के चातरों के पठन पाठन और सीखने सहिद स्कूली सिक्षा प्रणाली की स्थिति का मुल्यांकन करना था। केंद्र की मोदी सरकार को सत्ता में आया आठ साल हो चुके हैं इस बीच पीम नरेंद्र मोदी गुरुवार को हैदराबाद पहुचे थे जहां उन्हा ने आईसबी हैदराबाद के 20 साल पूरे होने के उपलक्ष में आयोजित समारों में हिसा लिया, जोरान पीम मोदी ने भाज़पा कार्य करताओं को सम्भोधित करते वे कॉंग्रिस समेथ तमाम विपक्षी दलों को निशाने पर भेलिया, उन्हा ने कहा कि देश में परिवारबादी पार्टियां राज करके जनता को लूटना चाहती है, लेकिन अब तेलंगाना के लोग बदलाव चाहते हैं कॉंग्रिस ने प्रधान मंट्री नरेंदर मोदी के नेतृत वाली के इंदरु सरकार पर जनता के साथ छल करने का आरोप लगाते वे गुरुवार को कहा कि अब अच्छे दिनों की फ्लॉप फिल्म उतर चुकी है, कॉंग्रिस ने मोदी सरकार के 8 साल पूरे होने के मौके आठ साल आठ शल, भाजपा सरकार विफल, सीर्शक वाली एक पुस्तिका भी जारी की है, पार्टी के मुखे प्रवक्तार अंदीप सुर्चे वाला ने समवादाताओं से कहाई कि नारा दिया गया था कि अच्छे दिन आने वाले हैं, लेकिन मोदी आए तो महंगे दिन ला और उन्हें सक्त करने की जरूरत है, अमेरिका में सबसे खराब स्कूल गोली बारी में से एक में से एक अठारा वर्शी है, बंदूबधारी ने टेकसास प्रात्मिक विद्यालियों में कक्षा के अंदर 19 बच्चे और दो गयसे को सहीत 21 लोगों की जान ले ली, जिससे रा लोग शाबलों ने 2022 में अब तक पच्चास मुठ फेडों के 83 अलगावादियों को जान से मार दिया है, ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर से जुड़ी एक और दुखत घटा सामने आई है, उप्योग करता ने दावा किया है कि सवारी करते समय उसके ओला S1 प्रो का फ्रंट सस् जो ट्यूब और वील को हैंडल बार से जोडती है, कमगती से ड्राइविंग के बावजू तूट गई प्रतिभागियों को टीम्स मीटिंग में को वाच और को एडिट को क्रियेट और बहुत कुछ करने में सक्षम बनाता है, माइक्रोसॉर्फ 365 सहीयो के कॉर्परेट उपाधियक्ष जेफ टेपर ने एक ब्लॉग पोस्ट में कहा है कि डेवलापर्स मौजुदा टम्स आप्स को आसानी से विस्तारित करने और बैठकों में लाइव शेयर अनुभव बनाने के लिए टम्स S.D.K. में ने पुर्वा लोकन एक्स्टेंशन का उप्योग कर सकते हैं ताज महल परिसर में सित्ष शाही मस्जुद में नमाज पढ़ने वाले चौर परेटकों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है इनमें से तीन परेटक हैदरबाद के रहने वाले हैं और एक यूवक यूपी के आजमगड का रहने वाला है ये चारों परेटक बुधवार को ता ताज गल जिताना पुलिस के सुपूर्ट कर दिया है पुलिस एफायार दर्जकर चारों को कोर्ट में पेश करेगी जहां से आगी की कारवाई होगी दिली के नवन्युक्त उपराजुपाल विने कुमार सकसेना ने आज राजनिवास में पद और गोपनियता की शपत ले ली है राजनिवास में आयोजित शपत ग्रहन समारों में उन्हें दिली हाई कोड की कारेकारी मुख्यने आधिश जस्टिस विपन सांगी ने शपत दिलवाई शबत ग्रहन समारों में दिली के मुख्य मंत्री अर्वंदिकेज रिवाल नेता प्रतिपक्ष रामदीर सिंग बिधूरी और भाजपा सांसद गिरीराद सिंग दिली सरकार में मंत्री राजेंद्र पॉल गौतम गोपाल रोय स्वासमंत्री सतेंद्र जैनादी मौझूद रह और विजेंद्र सिंग अब शेहर में बॉक्सिंग एकाडमी के लिए जगह देने की इच्छा जाहिर की है जुसकी बाद जेडिसी ने अतरिक्त आयुकते LPC को निले कुंज योजना या फिर अन्यतर स्थान पर भूमी आवंटन के विकल्प तलाशने की जिम्मदारी सौप प्रतिश्ट जुर्माना दा करेगा ये जुर्माना 2022 की पहली तमाही में ट्विटर के राजुस्व का लगभग 13 प्रतिश्ट जुर्माना है साथी ट्विटर संगियर नियामकों के आरोप को निप्टाने के लिए नए सुरक्षा उपाई करेगा सोशल प्लाटफॉर्म पर आरोप है कि 6 साल की अधी में वो उपियो करताओं के डेटा की गोपनियता की रक्षा करने में विफल रहा है नयाए विभाग और संगिये व्यापार आयोग ने बुधवार को ट्विटर के साथ समझोते की गोशना की है विजडि मंत्राले ने कहा है कि वो विटरन कम्पनी आने के डिसकॉं के ऊपर विद्योत उत्पादन कम्पनी जिनेको के बकाय के भुकतान को लेकर एक नई योज़ना पर काम कर रहा है वेश्विक घटना क्रब के चोलते अर्थववस्ता पर तगडी चोट पड़ रही है विश्वे बांक के प्रमुख डेविस माल पासनी वेश्विक मंदी की आश्रं का जोताई है समचार एजेंसी IANS के रिपोर्ट के बताविक उन्हाने चेतावली दी है कि योज़न पर रूस के हमले से वेश्विक वंदी का खत्रा मंद्रा रहा है क्योंकि खादे उर्जाओ और उर्वर की कीमतों में उच्छाला है मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस ने गुरवार को हाई इन्फलेशन का हवाला देते वे 2022 के लिए भारत की आर्थिक विकास की अनुमान को पहले के 9.1 प्रतिशत से घटा कर 8.8 प्रतिशत कर दिया है ग्लोबल माक्रो आप लोग 2022 के अपने अपडेट में मूडीज ने कहा है कि हाई फ्रिक्वेंसी डेटा बताता है कि दिसम्बर तिमाही 2021 से विकास की गती इस साल पहले चार महीने में जारी रही है कल हमारे द्वारा पूछेगे सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धने बाद आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है के नाम है कुश कुमार यादव, जूतेंदर ठाकुर, हीरा लाल, राहूल कुमार, गुलशन कुमार, गोलू, नुन्नु कुमार, जूतेंदर सिंग, आलो कुमार, मिन्टो कुमार, सुभाश कुमार आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम हर दिन वीडियो केंथ में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके निसार राज़सान और बैंगलोर के बीच में खेले जाने वाले कौलिफार में कौन से टीम फाइनल में जाने में कामियाब होगी अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश-प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बैल आइक कॉन दबाना ना भूले धन्यवाद